हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी को आपके अपने YouTube channel Pooja technical classes पर। फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में लेकर आए हैं एक न्यू वैकेंसी जो एसएससी से निकल के आ रही है वैकेंसी। ये ssc chsl की वैकेंसी है जो कि ten plus two post requirement 2020 से 2021 की ये रिक्वायरमेंट है। यहाँ पे फुल डिटेल बताया जाएगा। ये जो वैकेंसी है ऑल इंडिया का वैकेंसी है जो कि ऑल इंडिया के कहीं से भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं इस पोस्ट के लिए। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर इस चैनल पर न्यू है या चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हर वैकेंसी का अप टू डेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हमारे आने वाले हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए बिना देरी किए करते हैं वीडियो को शुरू। यहाँ पे ssc chsl की वैकेंसी है। यहाँ पे देखेंगे एज रिलैक्सेशन भी दिख-, देखेंगे और फिर यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ी देखेंगे और उसके बाद यहाँ पे एग्ज़ाम डेट और एडमिट कार्ड डेट भी यहाँ पे देखेंगे। यहाँ पे बात करें तो स्टाफ सिलेक्शन कमीशन, अ, से रि-, अ, निकल के आ रही है वैकेंसी। ये combined higher secondary level exam है। ये एप्लीकेशन फ़ी यहाँ पे जनरल ओबीसी कैंडिडेट के लिए हंड्रेड रुपीज़ रहने वाली है और वही बात करें एससी एसटी कैंडिडेट के तो वहाँ पे उनका ज़ीरो रुपया रहने वाला है। और पीएस कैंडिडेट की बात करें तो उनका भी यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ी जो है ज़ीरो रुपया लगने वाली है और यहाँ पे फीमेल को भी ज़ीरो रुपया लगने वाली है एप्लीकेशन फ़ी। यहाँ पे डेट की बात करें एप्लीकेशन स्टार्ट डेट की तो एप्लीकेशन स्टार्ट डेट है छः नवंबर। छः नवंबर का छः नंबर नवंबर से ही फॉर्म, अ, अप्लाई करना शुरू हो गया है। और यहाँ पे रजिस्ट्रेशन लास्ट डेट की बात करें तो रजिस्ट्रेशन लास्ट डेट जो है वो पंद्रह दिसंबर 2020 तक है। और यहीं पे फ़ी पेमेंट लास्ट डेट बात करें तो ये पंद्रह दिसंबर तक फ़ी पेमेंट कर सकते हैं और last date offline fee payment सत्रह दिसंबर तक है। यही बात करें यहाँ पे एग्ज़ाम डेट की तो एग्ज़ाम डेट यहाँ बारह से सत्ताईस अप्रैल 2021 तक, अ, चलने वाली है यहाँ पे। और यहाँ पे एडमिट कार्ड की बात करें तो अप्रैल 2021 में एडमिट कार्ड जो है कि रिलीज़ हो जाएगी। यहाँ पे पेमेंट मोड की बात करें तो payment the exam fee through debit card, credit card, net banking through offline fee mode only. अब यहाँ पे, अ, डिटेल के बात कर लेते हैं एज रिलैक्सेशन की। यहाँ पे एज क्या क्या रखी गई है, एज क्राइटेरिया। तो यहाँ पे एज लिमिट की बात करें तो एज लिमिट यहाँ पे एक जनवरी 2021 तक आपको 18 ईयर हो जानी चाहिए और 21 यानी कि मिनिमम एज जो है यहाँ पे 18 ईयर रहने वाली है और मैक्सिमम एज यहाँ पे 27 ईयर रहने वाली है। एज रिलैक्सेशन की बात करें तो एज पर रूल के हिसाब से मैं एज रिलैक्सेशन कैटेगरी वाइज आपको दिखाऊंगी। पहले एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया हम जान लेते हैं। तो यहाँ candidate pass ten plus two intermediate exam in any recognised, recognised board in India, यानी कि इंटरमीडिएट होना चाहिए। यहाँ पे वैकेंसी पोस्ट डिटेल के बात करें तो लोअर डिवीज़न क्लर्क और एलडीसी और जेएसए जेएसए की पोस्ट है यहाँ पे। और यहाँ पे पो, पोस्ट पोस्टल असिस्टेंस और सॉर्टिंग असिस्टेंस का पोस्ट है। यहाँ पे डाटा एंट्री ऑपरेटर डीईओ का यहाँ पे पोस्ट है। यहाँ पे पोस्ट के कुछ बात फैक्ट को यहाँ पे जान लेते हैं। तो एलडीसी और जेएसए और लोअर एलडीसी और जेएसए की जो पोस्ट रहेगी, इसके लिए आपको इंटरमीडिएट में किसी भी सब्जेक्ट से पास होना होना चाहिए, होना पास चाहिए। और यहाँ पे पोस्टल असिस्टेंस और सॉर्टिंग असिस्टेंस इसका भी यहाँ पे टेन प्लस टू में सिर्फ किसी भी सब्जेक्ट से होना चाहिए। और यहाँ पे डाटा एंट्री ऑपरेटर की बात करें तो डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए ये ग्रेड ए की पोस्ट है, जिसमें आपको यहाँ पे अच्छी सैलरी रहने वाली है और इसका पोजीशन अच्छा रहने वाला है। तो इसलिए इसमें टेन प्लस टू में आपको साइंस से होनी चाहिए। यहाँ पे एज रिलैक्सेशन को देख लेते हैं। पे यहाँ पे एज रिलैक्सेशन में छूट दी जाएगी एस सी एस टी के लिए फाइव ईयर, ओबीसी के लिए थ्री ईयर और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए टेन ईयर यहाँ पे छूट दी जाएगी दी जाएगी। और यहाँ पे देख लीजिए। उस, उसके बाद यहाँ पे हम एग्ज़ाम पैटर्न के बात कर लेते हैं। यहाँ पे फॉर्म जो भरा जाएगा वो ऑनलाइन भरा जाएगा, जो कि छः नवंबर से फॉर्म ऑनलाइन स्टार्ट हो चुका है। यहाँ पे हम एग्ज़ाम पैटर्न के बात करें तो एग्ज़ाम पैटर्न यहाँ पे थ्री फ़ेज़ में होगी। यहाँ पे टायर वन और टायर टू होगा और टायर थ्री होगा। टायर वन में सीबीटी होगा जो कि कंप्यूटर बेस्ड होगा। यहाँ पे कौन कौन सब्जेक्ट पूछे जाएँगे, कितने मार्क्स के पूछे जाएँगे, यहाँ पे ये भी जान लेते हैं। तो यहाँ पे रहने वाली इंग्लिश रहेगी जो कि पच्चीस मार्क्स का होगा, पच्चीस क्वेश्चन होंगे। वही बात करें यहाँ पे जनरल इंटेलिजेंस की, तो यहाँ पे जनरल इंटेलिजेंस यानी रीजनिंग का पच्चीस क्वेश्चन रहेंगे, पच्चीस मार्क्स का। और वही बात करें यहाँ पे एप्टीट्यूड मैथ की बात करें तो मैथ भी यहाँ पे पच्चीस मार्क्स का रहेंगे, पच्चीस क्वेश्चन, और जनरल अवेयरनेस पच्चीस मार्क्स का पच्चीस क्वेश्चन रहेंगे। यानी टोटल जो सी बी टी वन होगा वो टायर वन का एग्ज़ाम वो आपको हंड्रेड मार्क्स का टोटल होगा। वही टायर टू के बात करें तो टायर टू का जो एग्ज़ाम होगा वो वो पेपर होगा डिस्क्रिप्ट। तो यहाँ पे डिस्क्रिप्टिव पेपर होने वाली है टायर टू, जिसमें कि लेटर एप्लीकेशन और राइटिंग ऐसे ऐसे राइटिंग होगी। यहाँ पे बात करें टायर थ्री के तो टायर थ्री में स्किल टेस्ट होंगे। स्किल टेस्ट में स्पीड टाइपिंग टेस्ट होगा, adjusted on the correct correct entry of data होगा। तो इन सारे स्टेज से होकर गुजरने के बाद आपको जॉब यहाँ पे प्रोवाइड कराया जाएगा। तो बहुत ही एसएससी का बेस्ट जॉब होता है, तो ज़रूर ही इसको अप्लाई की अप्लाई करें। वीडियो कैसा लगा वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। Thank you so much.